Hello students, once again welcome to our channel Fitness Pathshala. Students, आज मैं आप सबके लिए लेके आया हूँ Class 11 Physical Education का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक Doping, जो कि चैप्टर नंबर 10 से है, जिसको आप प्रिपेयर करके अपने अपकमिंग एग्जाम में Term-II के एग्जाम में अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, उससे भी पहले अगर आप हमारे चैनल Fitness pathshala पे नए हैं तो चैनल Fitness pathshala को लाइक, subscribe और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि साथ ही साथ आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो भी स्टूडेंट्स स्टडी मटेरियल चाहते हैं, pdf चाहते हैं, वो टेलीग्राम चैनल Fitness pathshala के नाम से टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे उनको सारे, अ, जो भी स्टडी मटेरियल्स हैं मिल स-, जाएंगे। तो देर न करके हम डिस्कस करते हैं Doping के बारे में स्टूडेंट। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि what is Doping। Doping है क्या, इसका थोड़ा सा जो प्रीवियस बैकग्राउंड है। The history of Doping wings antiquity at the time of first Olympic Games in classical Greece. तो अगर हम Doping के इतिहास की बात करें तो ये क्लासिकल ग्रीस के टाइम से इसका पहला जो, अ, ओलंपिक यानी कि Doping का जो इशू आया, जो सामने देखा गया Doping को, वो first Olympic Games in Greece से ही स्टार्ट हो गया। The substances use for Doping are link to the development of chemistry and medical science synthesis. तो जो सिम्टम्स हैं यानी कि जो सब्सटेंसेस हैं, दवाओं का यूज करके अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए, है ना, मेडिकल कुछ केमिकल रासायनिक तत्वों का यूज करके, मेडिकल साइंस का यूज करके अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए ये, अ, ड्रग्स का, दवाओं का यूज किया जाता है। There are several origins of the word Doping. One of these is the lemma dope, alcoholic beverage used as a stimulant in the dances of the 18th century in South Africa. तो स्टिमुलेंट एक उत्तेजक पदार्थ के तौर पे जो यहाँ पे देखा गया फर्स्ट ओलंपिक में डांस को अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए 18वीं शताब्दी में साउथ अफ्रीका में इसको यूज किया गया था, जो फर्स्ट Doping का केस आया। Then सेकंड वन बात करें Doping है क्या, तो Doping is the use of abuse of substances और medicinal products with the aim of artificially increases, increase the physical performance. The use of Doping is an infringement in sports and to the medical science. तो Doping वह है, इन साधारण शब्दों में हम कह सकते हैं स्टूडेंट, Doping क्या है? Doping एक मेथड, एक टेक्निक है जिसको एब्यूज सब्सटेंसेस यानी कि इनलीगल तरीके से किसी भी दवाओं का प्रयोग करके खिलाड़ी जो एथलीट्स है वो अपनी परफॉर्मेंस को इनलीगल तरीके से एक नॉर्मल पर्सन ना हो करके वो अपनी परफॉर्मेंस को एक एबनॉर्मल पर्सन की तरीके अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस कर लेता है, यानी कि गलत दवाओं का यूज करके जो कि अलाउ नहीं होता है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जिसको अलाउ नहीं करती, ऐसी चीज़ों का यूज करके वो अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस करता है और अपने आप को विनर साबित करने के लिए ये सारे काम वो करते हैं। तो इलीगल सब्सटेंसेस या कह लीजिए आप प्रोहिबिटेड सब्सटेंसेस का यूज करना ही क्या कहलाता है, Doping कहलाता है in sports में। Then next one बात करें स्टूडेंट हम यहाँ पे, doping substances and medicines are drugs and athletes not sick so he can not benefit from those. तो यहाँ पे कुछ मैं आपको एग्जांपल शो कर रहा हूँ, एग्जांपल्स ऑफ सब्सटेंसेस Doping के कि कौन-कौन से, अ, कुछ सब्सटेंसेस के बारे में, जैसे कि the amphetamines are psychostimulant that reduce the sense of fatigue. तो एम्फेटामाइन नामक इस दवा का यूज करके क्या करता है कि साइकोस्टिमुलेंट है जो हमारे बॉडी में हमको फटीग को रियलाइज नहीं होने देता, हमारे सेंसरी ऑर्गन्स को, ब्रेन को। तो इसका यूज करके खिलाड़ी अपनी टायर्डनेस, फटीग को दूर करते हैं, हमारे सेंसरी ऑर्गन्स को, ये सेंस ऑर्गन्स को, अ, एकदम न्यूट्रल कर देता है इसके यूज से। Then why are they dangerous, ये डेंजरस क्यों है amphetamine? Fatigue warn us when our force are running out. तो फटीग हमको इन्फॉर्म करता है कि हमारी बॉडी टायर्ड हो गई, हमारी मसल्स थक गई हैं, तो हम किसी भी एक्टिविटी के करने के लिए हमारे पास एनर्जी नहीं है। बट ये क्या करता है कि ये फटीग को हमको फील ही नहीं होने देता है, इसकी वजह से बॉडी में हमारे। तो इससे क्या हम देखते हैं कि जो हमारा बॉडी मसल्स है वो ओवरलोड उन पे पड़ता रहता है और ओवरलोड होने की वजह से, ओवर, अ, स्ट्रेच होने की वजह से उनकी परफॉर्मेंस जो है, अ, वो तो रिड्यूस होने लगती है, साथ ही साथ और उनमें इंजरीज होने लगती है, यानी कि मसल्स में प्रॉब्लम्स आने लगती है। What are the side effects, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं? They give a lot of heart problem until you get to convulsion, coma and death. तो अगर हम इसकी बात करें तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो क्या करते हैं, ज़्यादा यूज करने से प्लेयर्स को कंटिन्यूसली इसको यूज करने से प्लेयर्स की डेथ भी हो सकती है, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, कोमा में अनकॉन्शियस भी हो सकता है, कोमा की प्रॉब्लम्स हो सकती है और साथ ही साथ heart attack, heart disease related बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। क्लिनिकल studies have shown that they have a component of toxicity that lead to permanent neurological damage. तो जिससे हमारे न्यूरोलॉजिकल डैमेज यानी कि हमारे ब्रेन से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी इसमें हो सकती हैं इसके ज़्यादा यूज से। Then next one है एनाबॉलिक स्टेरॉइड की बात करें, are substances which increase protein synthesis by increasing the mass and muscles strength. तो ये क्या है, ये स्टिमुलेंट एनाबॉलिक स्टेरॉइड जो है वो हमारे बॉडी में प्रोटीन सिंथेसिस को इंक्रीज कर देता है, यानी कि ये स्पेशली वो प्लेयर्स ही यूज करते हैं जिनको अपनी स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करना है, मसल्स स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, जैसे वेट लिफ्टर्स है ना, बॉक्सर्स, इस तरीके के प्लेयर्स इसका यूज करते हैं और यूज करके अपनी मसल्स का स्ट्रेंथ और मास को इंक्रीज करते हैं। वाई आर दे हार्मफुल, ये क्यों हार्मफुल है? They lead to many health risk without result found in all athletes. तो इससे बहुत सारे हेल्थ रिस्क हो सकते हैं, ज़्यादा ओबेस होने से, ज़्यादा प्रोटीन का यूज करने से हमारी बॉडी में वेरियस तरीके के डिसीज क्रिएट हो सकते हैं। Then what are the side effect, इसके साइड इफेक्ट क्या हैं? तो also here they are a lot under 20 years lead to premature growth arrest in humans, causes infertility in women and appearance and appearance of typically masculine traits. तो इसके ज़्यादा यूज करने से जो महिलाएं हैं उनमें आप देखेंगे कि जो प्रजनन की क्षमता है उस पर इफेक्ट पड़ता है, साथ ही साथ जो उनकी आप कह सकते हैं कि जो आवाज़ है वो थोड़ा सा हैवी हो जाती है, भारी हो जाती है। एक फीमेल की वॉइस जो है वो मेल की वॉइस के जैसे चेंज हो जाती है। द नेक्स्ट वन ईपीओ की बात करें तो एरिथ्रोपोइटिन जिसको बोलते हैं, improve the ability of the blood to carry oxygen necessary to obtain more energy for muscles performance and for increase fatigue resistance, है ना। तो ये क्या करता है कि हमारी जो फटीग रेजिस्टेंस है उसको इंक्रीज करता है, रिड्यूस करता है, परफॉर्मेंस को हमारी बॉडी में जो कहते हैं कि प्रोटीन क्या है, स्ट्रेंथ को प्रोवाइड करेगा। एरिथ्रोप्रोटीन की बात करें तो ये जो मसल्स की परफॉर्मेंस है उसको इंक्रीज करेगा, साथ ही साथ हमारे ब्लड में जो ऑक्सीजन कैरी होने की जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज करेगा, जिससे हमारी परफॉर्मेंस इन्हांस हो जाती है। वाई आर दे हार्मफुल, ये हार्मफुल क्या है? The EPO cause the blood viscosity increase and consequently the risk of thrombotic events, stroke and heart attack. तो इसके ज़्यादा यूज करने से ईपीओ एरिथ्रोप्रोटीन के हमारी बॉडी में हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं। देन नेक्स्ट वन बात करें, what are the side effects? They are headache, joint pain, high blood pressure and seizures. Athletes who inject high dose of iron are at risk of severe iron overload. तो ज़्यादा इसके यूज करने से हमारे जॉइंट्स में दर्द, जो प्लेयर्स इसके ज़्यादा यूज करते हैं स्टूडेंट, उनके जॉइंट्स में पेन होने लगता है, हेडेक, सिर दर्द की प्रॉब्लम होती है, हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है। तो ये सारे सिम्टम्स उनके अंदर देखने को मिलते हैं। Then these are two examples of how to risk his life for improvement temporary, but the doping substances currently in use are a lot and all of them create dependence. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन बनता है, द रियल क्वेश्चंस की बात करें, if these substances hurt why have been produced. तो जब ये सब्सटेंसेस नुकसान पहुंचाते हैं इनको क्यों प्रोड्यूस किया जाता है? तो many substances are used by doctor to treat patient suffering from particular disease. Amphetamine were used for example to treat, uh, narcolepsy and hyperkinetic syndrome, child and as a anorectic substances. तो यहाँ पे जो ये दवाएं हैं स्टूडेंट, जो, अ, एथलीट्स यूज कर रहे हैं, प्लेयर्स यूज कर रहे हैं अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए, इसको डॉक्टर वेरियस डिसीज के लिए अपने ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं, सजेस्ट करते हैं। तो इसलिए इन दवाओं को प्रोड्यूस किया जाता है। नहीं तो ये एक क्वेश्चन हमारे माइंड में ये भी आता है, जब इस ये दवाएं टोटली एथलीट्स के लिए बैंड है, एथलीट्स गलत तरीके से इसका यूज करते हैं, तो इन दवाओं पे बैंड क्यों नहीं लगता? तो दवाएं इसलिए इनको प्रोड्यूस किया जा रहा है क्योंकि इससे डॉक्टर वेरियस डिसीज का ट्रीटमेंट करते हैं। देन नेक्स्ट वन है डोपिंग का। थोड़ा सा यहाँ पे अब मैं एक शॉर्टकट आपके सामने प्रेजेंट कर दूं। What guide the human to use substances doping. तो first one the above others, है ना, do not accept the Idea that only with the commitment and sacrifice we can achieve certain goals. तो अचानक तुरंत वो एक गोल को अचीव करना चाहते हैं कम एफर्ट के साथ, जल्दी से जल्दी अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए। लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस, जिनके अंदर खुद के अंदर ये लगता है कि वो कहीं ना कहीं किसी अपोनेंट से कमज़ोर हैं, तो एथलीट्स वहाँ पे इसको अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता उनके अंदर, इसलिए वो एथलीट्स इसको डोपिंग को यूज करते हैं। I suspect that opponents use performance enhancing drugs. तो जो अपोनेंट्स हैं उनको भी ये भी डाउट होता है कि जो उनका अपोनेंट है जो उनसे बेटर दिख रहा है उसने भी ऐसा किया है, डोपिंग को यूज किया है, लीगल सब्सटेंसेस का यूज किया।